Hello friends, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको ए-लाईन प्लाजो की कटिंग बताऊंगी, जिसके लिए मैंने सवा दो मीटर कपड़ा लिया है और कपड़े को मैंने फोर फोल्ड कर लिया है और बंद वाली साइड अपनी तरफ रखेंगे और ओपन वाली साइड बाहर की तरफ रखेंगे। और गाइस, इस PLAZO के कपड़े में बॉटम में एम्ब्रॉयडरी हुई है, तो एम्ब्रॉयडरी से ही हम लेंथ का निशान लगाएंगे। पोंचे के लिए एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं रखेंगे, क्योंकि मैं एम्ब्रॉयडरी के साथ कपड़ा अटैच करके उसको उल्टी तरफ फोल्ड करूँगी। तो यहाँ पे मैं थर्टी सिक्स PLAZO की लेंथ रेडी रखूँगी। और अब हम एम्ब्रॉयडरी से लेके ऊपर की तरफ थर्टी फाइव इंचज़ पे निशान लगाएंगे, क्योंकि आधा इंच हमारा बेल्ट अटैच करने में जाएगा और साढ़े चौंतीस में अगर हम डेढ़ इंच प्लस करेंगे तो वो थर्टी सिक्स इंचज़ PLAZO बनके रेडी हो जाएगा। और यहाँ से भी मैं थर्टी फाइव पे निशान लगाऊंगी लेंथ वाइज। और यहाँ से अब हम नौ इंच पे निशान लगाएंगे, यानी कि छत्तीस इंच पे निशान लगाएंगे। और यहाँ साढ़े आठ कमर रेडी हो जाएगी, यानी कि थर्टी फोर इंच कमर रेडी होगी। और इसमें मैं तीन इंच कमर में एक्स्ट्रा नहीं लूँगी इलास्टिक डालने के लिए, क्योंकि यहाँ पे मैं बेल्ट में डोरी डालूँगी, तो उसके लिए ज़्यादा मार्जिन रखने की ज़रूरत नहीं है। और कमर से नीचे की तरफ आठ इंच पे निशान लगाएंगे और वहाँ से हम आठ इंच पे विड्थ वाइज ग्यारह इंच पे निशान लगाएंगे, जो कि हमारा हिप एरिया होगा। और जो हिप एरिया का जो मैंने निशान लगाया है वो कमर से लगभग मैंने दो इंच ज़्यादा रखा है। और अब हम कमर से नीचे की तरफ आसन का निशान लगाएंगे, यानी कि क्रॉच एरिया की लेंथ रखेंगे दस इंच। और अब हम सारे निशानों को ज्वाइन कर लेंगे। अब मैं बाहर की तरफ दो इंच पे निशान लगाऊंगी, जहाँ पे हमने आसन का दस इंच निशान लगाया था वहाँ से लेके बाहर की तरफ दो इंच पे निशान लगाएंगे। और अब हम थाइज़ का निशान चौदह इंच पे लगाएंगे।
आसन की गोलाई डालने के लिए एक इंच पे निशान लगाएँगे लगाएँगे। फ्रेंड्स, ये जो आसन की गोलाई डालने के लिए एक इंच पे निशान लगाया है, ये एक इंच से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और अब हम इंची टेप की हेल्प से चेक कर लेंगे कि हमारी गोलाई डालने के बाद आसन की लेंथ कितनी बनेगी। और फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर हम डेढ़ इंच की बेल्ट डालेंगे तो लगभग साढ़े बारह या तेरह इंच ये आसन की लेंथ रेडी हो जाएगी। यहाँ से बॉटम की तरफ जाएँगे और यहाँ से हम साढ़े सोलह पे निशान लगाएँगे। और पोंछे की विड्थ हम रखेंगे साढ़े पंद्रह इंच। अब मैं चेक कर लूँगी कि बेल्ट अटैच करने के बाद हमारी PLAZO की लेंथ कितनी बनेगी। गाइस, आप चेक कर सकते हैं, ये थर्टी सिक्स बनेगी, जो कि बिल्कुल सही है। अब मैं लेग शेपर की हेल्प से थाइस के निशान को और पोंछे के निशान को ज्वाइन करूँगी। जहाँ पे हमने साढ़े सोलह इंच निशान लगाया था, उस निशान को थाइस के निशान से मिलाना है। अगर फ्रेंड्स आपके पास लेग शेपर नहीं है तो आप एस्टीमेट से भी निशान लगा सकते हैं।
अब हम निशान पे कटिंग कर लेंगे। यहाँ से थोड़ा सा इसको ट्रिम करके सीधा कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, PLAZO की कटिंग हो गई है। अब मैं अपनी लाइनिंग लूँगी और लाइनिंग को फो-, मैंने फोर फोल्ड कर लिया है। और जो हमने PLAZO की कटिंग की है उसको लाइनिंग के ऊपर रखेंगे और लाइनिंग की भी बंद वाली साइड अपनी तरफ रखेंगे और ओपन वाली साइड बाहर की तरफ रखेंगे और PLAZO को लाइनिंग के ऊपर रखेंगे एकदम सेट करके, कोई भी रिंकल नहीं पड़ना चाहिए नीचे। और बिल्कुल PLAZO की शेप के अकॉर्डिंग लाइनिंग की कटिंग कर लेंगे। लाइनिंग की कटिंग हो गई है और अब हम बचा हुआ कपड़ा लेंगे और वहाँ से हम अपनी बेल्ट काटेंगे।
हम कपड़े को पहले सीधा कर लेंगे और गाइस जितनी हमने कमर की चौड़ाई रखी थी नौ इंच और कमर हमारी रेडी होगी साढ़े आठ इंच यानी कि चौंतीस इंच, उसी के अकॉर्डिंग हम बेल्ट की कटिंग करेंगे, बेल्ट की लंबाई रखेंगे। यहाँ पे बेल्ट की लंबाई मेरी पूरी नहीं होगी तो उसके लिए मैं जोड़ डालूँगी और कपड़े को थोड़ा सीधा कर लेंगे। और बेल्ट की जो चौड़ाई है वो हम चार इंच पे कटिंग करेंगे सिंगल फोल्ड करके, और डबल फोल्ड करके चलें तो दो इंच पे कटिंग करेंगे। आप देख सकते हैं एम्ब्रॉयडरी तक ही मैं निशान लगाऊंगी क्योंकि एम्ब्रॉयडरी को हम बेल्ट में नहीं लेंगे, बिल्कुल प्लेन कपड़े की बेल्ट बनाएंगे। तो बाकी का कपड़ा हम बाकी बाकी का जोड़ डालेंगे बेल्ट में। और यहाँ से मैं डबल फोल्ड कर लिया है और यहाँ से दो इंच का निशान लगाएंगे और डेढ़ इंच की बेल्ट रेडी रखेंगे। गाइस इसकी नेक्स्ट वीडियो में मैं स्टिचिंग बताऊंगी और स्टिचिंग में मैं आपको बेल्ट में जोड़ डालना भी बताऊंगी। जोड़ डालने के बाद मैं आप, आपको बताऊंगी कि हमारी बेल्ट कितनी रेडी बनेगी, क्योंकि चौंतीस इंच हमारी कमर रेडी बनेगी और चौंतीस इंच ही हमने बेल्ट रेडी रखनी है और उसके लिए हमने एक या डेढ़ इंच का मार्जिन रखना है बेल्ट में। और अब हम बेल्ट में जो जोड़ आएगा उसके लिए कपड़ा काटेंगे। चौड़ाई हम सेम रखेंगे दो इंच और जितना हमारा जोड़ पड़ेगा उतना हम कपड़ा काट लेंगे। जैसे कि सत्ताईस इंच लगभग हमारी हमने पहले कपड़ा काटा था बेल्ट के लिए और उसमें हम लगभग बारह इंच का जोड़ डालेंगे और जोड़ डालने के बाद हम देखेंगे जोड़ डालने के बाद हम चौंतीस इंच अपनी बेल्ट को रेडी करेंगे। आप देख सकते हैं बेल्ट का कपड़ा मैंने काट लिया है। और अब हम बचा हुआ कपड़ा लेंगे। और एक्स्ट्रा कपड़ा मैं ट्रिम कर लूँगी। और इसमें से हम अपनी बेल्ट में जो डोरी डालेंगे उसकी कटिंग करेंगे। डोरी की कट चौड़ाई मैं रखूँगी डेढ़ इंच और लंबाई मैं रखूँगी अपनी कमर के, कमर से लगभग दस इंच ज़्यादा रखूँगी, जैसे कि थर्टी फोर इंचज़ हमारी बेल्ट सॉरी कमर की चौड़ाई है। ये देखिए फ्रेंड्स, डोरी में भी जोड़ डालेंगे क्योंकि इसका कपड़ा इतना लंबा नहीं बचा। तो जहाँ कट वर्क स्टार्ट हो रहा है वहाँ तक हम इसकी लेंथ ले लेंगे और बाकी का हम जोड़ डाल डाल लेंगे। और अब हम जोड़ के लिए कपड़ा काटेंगे। जैसे हमारी कमर थर्टी फोर रेडी होगी तो लगभग फोर्टी फोर इंचज़ हम डोरी डालेंगे, यानी कि कमर से लगभग दस इंच ज़्यादा। आप अपने अकॉर्डिंग एक दो इंच आगे पीछे कर सकते हैं। और अब हम इसकी चौड़ाई रख लेंगे डेढ़ इंच। गाइस, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। Thanks for watching.